आइए स्टूडेंट्स स्टार्ट करते हैं PNST, ANM और GNM के एग्जाम पैटर्न के बारे में। तो आप सभी को पता होगा फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, इंग्लिश और जीके आप लोगों को पेपर में 100 मार्क्स का आ रहा है। तो पेपर का लेवल क्या होगा, किस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो ये लास्ट ईयर का आप लोगों का पेपर है स्टूडेंट्स, आप यहाँ पर डेट भी देख सकते हैं, ठीक है, 7/8/2023 का ये आपका पेपर है लास्ट ईयर का। आप लोगों से पेपर में स्टूडेंट्स, ठीक है, कंपाउंड बेस्ड क्वेश्चन पूछे जाएंगे, एसिडिटी बेसिसिटी पर बेस्ड वाले। यहाँ पर आप लोगों को स्टूडेंट्स एम्फोटेरिक पर बेस्ड क्वेश्चन है, उभयचर कौन कौन से होते हैं, इक्वेशन बेस्ड आप लोगों से क्वेश्चन पेपर में पूछे जाएंगे केमिस्ट्री में। इसके बाद में आप लोगों से स्टूडेंट्स, ठीक है, एमिनो एसिड्स क्या हैं, फैट्स क्या हैं, इस पर बेस्ड क्वेश्चन होंगे, ठीक है। इसके बाद में आप लोगों से जो है रेसोनेंस पर बेस्ड क्वेश्चन है यहाँ पर। इसके बाद में आप लोगों से हेलोजन कंपाउंड पर बेस्ड क्वेश्चन है, यूरेनियम पर बेस्ड क्वेश्चन है, पाई बॉन्ड सिग्मा बॉन्ड पर बेस्ड क्वेश्चन है, ये आप लोगों से पेपर में पूछा जाता है। इसके बाद में स्टूडेंट्स आप लोगों से अमोनिया पर बेस्ड क्वेश्चन रहेंगे। इसके बाद में आप लोगों से स्टूडेंट्स आइसोमेरिज्म पर बेस्ड क्वेश्चन रहने वाले हैं। इसके बाद में आप लोगों से अयुग्मित इलेक्ट्रॉन पर बेस्ड क्वेश्चन रहेंगे, आयनिक कंपाउंड कोवैलेंट क्या होता है। इसके बाद में आप लोगों से पेपर में इलेक्ट्रोलाइट पर बेस्ड क्वेश्चन होंगे। इसके बाद आप लोगों से पेपर में जो है, ठीक है, एथिल एल्केन पर बेस्ड क्वेश्चन होने वाले हैं, कार्बोक्सिलिक एसिड पर बेस्ड क्वेश्चन होने वाले हैं आप लोगों के। यदि हम और बात करें आप लोगों से तो स्टूडेंट्स आप लोगों से यहाँ पर क्वेश्चन जो है कांस्टेंट प्रेशर पर बेस्ड क्वेश्चन रहने वाले हैं, ठीक है। इसके बाद में फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट क्या होता है, ट्यूनिंग पर बेस्ड क्वेश्चन रहेंगे आप लोगों के, त्वरण, ठीक है, इस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। यदि स्टूडेंट्स हम आप लोगों से जीके की बात करें तो जीके में आप लोगों से देखो, ठीक है, इंडिया स्टार्टेड मतलब 1857 की जो क्रांति हुई थी ये कहाँ से चालू की गई थी, तो मेरठ से चालू की गई थी। किस वर्ष ग्वालियर में एमपी राज्य महिला हॉकी अकादमी की स्थापना की गई थी, ठीक है। इसके बाद में धोलावाड़ बांध मध्य प्रदेश के किस जिले में, तो रतलाम जिले में है। मध्य प्रदेश का निम्नलिखित में से कौन सा जिला गोटेमार मेले के लिए प्रसिद्ध है, तो छिंदवाड़ा जो है यहाँ पर पत्थरबाजी होती है मेले के रूप में, ठीक है। इसके बाद में कैक्टस गार्डन सलाना जो है ये मध्य प्रदेश के किस जिले में, तो रतलाम जिले में है। 2011 की जनगणना के आधार पर मध्य प्रदेश का जो लिंग अनुपात है वो कितना है, तो 1000 लड़कों पर केवल 931 लड़कियों की संख्या है। मध्य प्रदेश को किस राज्य के रूप में जाना जाता है, तो सोयाबीन स्टेट या सोया स्टेट कहा जाता है इसे, ठीक है। झूलन गोस्वामी किस खेल से संबंधित है, तो क्रिकेट से है। पेपर में आपसे पूछ लिया जाए साइना, ठीक है, नेहवाल किस खेल से संबंधित है, या आपसे मनु भाकर पूछ लिया जाए, ठीक है, या नीरज चोपड़ा पूछ लिया जाए आप लोगों से, क्योंकि ये अभी फिलहाल में जो है पेरिस ओलंपिक में अच्छा प्रदर्शन किए हैं। पानीपत की जो लड़ाई हुई थी ये महादजी सिंधिया ने ग्वालियर पर कब्जा किया था। से आप लोगों की 1761 की ये घटना थी। मध्य प्रदेश राज्य में लोकरंग महोत्सव कहाँ आयोजित किया जाता है, तो भोपाल में आयोजित किया जाता है। थामोनी उर्स मेला कहाँ लगाया जाता है, ठीक है, तो सागर में लगाया जाता है। किसकी याद में लगाया जाता है, किसकी मजार पर लगाया जाता है, तो मस्तान शाह वली की, ठीक है, याद में लगाया जाता है। इस तरीके से नदियाँ विचार करना है आप लोगों को, पार्वती, काली, क्षिप्रा, ठीक है, आपका गंभीर, ये कौन सी नदी मालवा पठार से होकर बहती है, तो ये आप लोगों को बताना कौन सी कौन सी, तो चारों बहती हैं।
इसके बाद में अफीम जो है वो कहाँ उगाया जाता है, ठीक है, तो ये नीमच में अफीम की खेती की जाती है, इसका संयंत्र भी यहीं पर है। स्वतंत्र भारत के पहले गृह मंत्री कौन थे? सरदार वल्लभ भाई पटेल को गृह मंत्री बनाया गया था। कौन सा शासक चंगेज खान का वंशज था? तो मुगल शासक जो है थे चंगेज खान के वंशज थे। खाद्य श्रृंखला के पोषी स्तर में द्वितीय उपभोक्ता की स्थिति क्या है? तो तीसरे नंबर पर है, ठीक है। खाद्य उपभोक्ता में पोषी स्तर में द्वितीय उपभोक्ता कौन है? तो वो तीसरे नंबर पर रखा गया है। उज्जैन में जो कुंभ मेला लगता है, ठीक है, वो किस राशि में प्रवेश करता है उस समय? तो सिंह राशि में प्रवेश करता है, ठीक है। 1931 में केंद्रीय रिजर्व बल की स्थापना की गई थी, तो इसे सेना भर्ती का जो घर है वो किसे माना गया? तो नीमच को माना गया है, ठीक है। मध्य प्रदेश का ध्रुपद केंद्र कहाँ पर है? तो ये स्टूडेंट्स आप लोगों का केंद्र पूछा जाएगा कहाँ पर है, तो मध्य प्रदेश में है। 1981 में इसकी स्थापना की गई थी। इस तरीके से आप लोगों को जो है पेपर में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब यदि स्टूडेंट्स हम यदि इंग्लिश की बात करें आप लोगों से, तो इंग्लिश के कैसे क्वेश्चन रहने वाले हैं आप लोगों के? तो स्टूडेंट्स आप लोगों से जो है सिनोनिम्स एंटोनिम्स पर बेस्ड क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इस तरीके से क्वेश्चन अरेंज करने वाले आप लोगों से क्वेश्चन रहेंगे पेपर में, ठीक है। Select the word which mean the same as the group of word given, मतलब ये इतना पूरा जो सेंटेंस आपका क्या कह रहा है उसकी आपको एक शब्द में मतलब निकाल के दिखाना है। इसके बाद में आप लोगों से यहाँ पर all of the event will be open to the, ठीक है, public dash will will include talks from expert, तो यहाँ पर बीच में क्या लगने वाला है इस तरीके से पेपर में पूछा जाएगा। Select the correct active form of the, ठीक है, गिवन सेंटेंस, तो आप लोगों से यहाँ पर ये सेंटेंस जो है बताना कि भी एक्टिव का जो करंट सेंटेंस क्या बनेगा, एक्टिव वॉइस पैसिव वॉइस आप लोगों से पेपर में पूछा जाएगा, ठीक है। इस तरीके से आपसे पेपर में क्वेश्चन पूछे जाने वाले हैं। तो ये आप लोगों के इंग्लिश का लेवल रहने वाला है। देखो एंटोनॉम्स आया है, सिनोनॉम्स आया है, इस तरीके से क्वेश्चन रहेंगे आप लोगों के। सिनोनॉम्स पर बेस्ड क्वेश्चन रहने वाले हैं आप लोगों के, ठीक है। एंटोनॉम्स सिनोनॉम्स पर लगातार क्वेश्चन बनेंगे। आर्टिकल पर बेस्ड क्वेश्चन रहने वाले हैं, टेंस पर बेस्ड क्वेश्चन रहेंगे आप लोगों के, ठीक है। स्पेल्ड वर्ड पर बेस्ड क्वेश्चन रहेंगे, गलत शब्द सही शब्द कौन कौन से हैं, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द पर बेस्ड क्वेश्चन रहने वाले हैं। इस तरीके से आप लोगों को स्टूडेंट्स यहाँ पर तैयारी करना पड़ेगा। तो ये आप लोगों का पूरा सिलेबस पैटर्न है फिजिक्स, ठीक है, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, इंग्लिश, जीके किस तरीके से आएगा। यदि आप अभी तक स्टूडेंट्स मॉक टेस्ट, पीवाईक्यू, ठीक है, टेस्ट सीरीज नहीं लगाए हैं, या स्टूडेंट्स आपने अभी तक कोर्स कंप्लीट नहीं किया है, ठीक है, न्यू सिलेबस के आधार पर, तो स्टूडेंट्स आप SCIENCE ZONE Academy के माध्यम से ऑनलाइन तैयारी करके इस तरीके के क्वेश्चन की तैयारी कर सकते हैं जो आपके पेपर में आने वाले हैं। न्यू सिलेबस पर बेस पूरी तैयारी आपको करा के दी जाएगी बहुत ही कम फीस में। तो जो भी बच्चे कोचिंग करना चाहते हैं आज ही संपर्क करें मेरे मोबाइल नंबर nine four zero seven three eight four zero four two पर। Bye bye.